नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हथेली अध्ययन करेंगे तैतालीस वर्ष के पुरुष का। सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। वर्तमान समय में ये व्यापार कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, सफलता व प्रगति के बारे में जानना चाहते हैं और जीवन में क्या कुछ दिख रहा है इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंतित ना रहें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया है, समझ लिया है, अब बताने का कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले किसी भी व्यक्ति के हाथ पर पॉजिटिव चीज़ को देखना अनिवार्य है। इसके बाद हम नेगेटिव चीज़ पर विचार करते हैं, तीसरे इनके क्वेश्चंस को सुनते हैं, चौथे इनके हथेली का विश्लेषण करते हैं। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो इनके हाथ पर कुछ ऐसी आकृतियों का निर्माण है जो जातक को करोड़ों अरबों का मालिक बनाता है, जो जातक के जीवन में बहुत अधिक धन लाभ देने के लिए जाना जाता है। इस केस में जातक के जीवन में पैसे आते ही हैं, इस बात में कोई संदेह नहीं है। तो क्या है वो चमत्कारी चिन्ह, किस प्रकार के हैं वो चमत्कारी चिन्ह, आइए देखते हैं। अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए। सबसे पहले नजर जाता है भाग्य रेखा पर। तो इनकी भाग्य रेखा कहाँ से स्टार्ट हुई है, आप अगर ठीक से देखोगे तो ये कंप्लीट इनकी मणिबंध की रेखा है। अब इस मणिबंध की रेखा के बाद आपको यहाँ पर से एक रेखा नजर आ रही होगी, ये कंप्लीट है भाग्य रेखा, ये बेहतरीन भाग्य रेखा, एकदम जानदार। यहाँ पर से थोड़ा गैप है, इसके मतलब को बताया जाएगा। फिर आगे भाग्य रेखा चली है और फिर जीवन के अंतिम समय तक भी भाग्य रेखा इनकी चल रही है। यहाँ पर से आप ठीक तरीके से देखेंगे तो यहाँ भी आपको नजर आ रही होगी भाग्य रेखा जो कि जीवन के अंतिम समय तक है। तो भाग्य रेखा बेहतरीन दिखी। इसके बाद इनके हाथ पर जो है वो है बुद्ध रेखा। यहाँ पर आप ठीक से देखोगे तो यहाँ से एक रेखा निकल के जा रही है, यहाँ को आपको मिल रही है, फिर यहाँ पर से एक रेखा निकल के आगे को तरफ बढ़ रही है। ये क्या इंडिकेट कर रही है? ये एक जानदार बुद्ध रेखा है। बुद्ध रेखा का भी परिणाम जातक के जीवन पर अच्छा ही आता है। बिजनेस अगर कोई व्यक्ति करते हैं तो उनके हाथ पर बुद्ध रेखा का होना अनिवार्य है। अगर आप आगे देखोगे तो यहाँ पर से आपको दिख रहा होगा एक बेहतरीन सा धन त्रिभुज। आगे भी ये सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं है। तो इनके हाथ पर कुछ चमत्कार हुआ है। अब ये देखो, ये सूर्य रेखा और भाग्य भाग्य रेखा मिलके यहाँ पर से ये सूर्य रेखा और भाग्य रेखा ने मिलके वी नुमा आकृति का निर्माण किया है। वी शाइन हथेली पर बहुत ज़बरदस्त माना जाता है। अगर आपके किसी व्यक्ति के हाथ पर वी शाइन है तो आप भाग्यशाली हैं और आपके जीवन पे धन आना तय है और आपकी जो भाग्योदय होनी वो अट्ठाईस वर्ष की आयु के बाद होनी है। अगर मैं और पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ और क्या-क्या पॉजिटिविटी है तो आप देखोगे तो जीवन रेखा बड़ी अच्छी है, बड़ी अद्वितीय है, बड़ी आला दर्जे की है। जीवन रेखा पर ये सब लाइंस जो है ना, ये सब प्रगति की रेखा होती है। इस केस में जातक के जीवन में ग्रोथ होता है। यहाँ पर आपको दिख रही होगी एक ज़बरदस्त मंगल रेखा। यहाँ आगे भी आपको एक मंगल रेखा नजर आ रही होगी जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं मानी जाएगी।
अब यहाँ पर से प्लानिटरी कंडीशंस का बड़ा महत्व है। अगर आपके ग्रह अच्छे कंडीशंस में है तो जीवन पर ऐसे ही ग्रोथ और भाग्योदय को बताते हैं। इनके ये शुक्र का पोर्शन है, बेहतरीन है, ये मंगल अच्छा है, ये दोनों मंगल अच्छा है, दो टाइप के मंगल होते हैं, एक आपका अंदरूनी एक बाहरी मंगल। इसके बाद ये बृहस्पति में थोड़ी त्रुटियां हैं, मैं बताऊंगा इसके बारे में। शनि ठीक है, सन मरकरी अच्छी है, चंद्रमा बढ़िया है। मतलब जीवन में धन की अभाव नहीं होती है, धन की आगमन बड़ी अच्छी बनी होती है और जीवन मंगलमय रहता है। चलिए ये तो होगी पॉजिटिव बात। अब हम बात करेंगे नेगेटिव वे में, क्योंकि नेगेटिव चीज़ को समझना और जानना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपने अपने नेगेटिव चीज़ पर विचार नहीं किया तो जीवन पर समस्याओं का एक मुख्य कारण आपकी नेगेटिविटी बन सकती है। तो इनके हाथ पर भी नेगेटिविटी है, डेफिनेटली है, उस पर भी अपन विचार करेंगे। तो नेगेटिव चीज़ में क्या है ना, पहले आप इस भाग्य रेखा के मतलब को समझिए कि ये भाग्य रेखा एग्जैक्टली में क्या बता रहा है। अगर किसी व्यक्ति की भाग्य रेखा इस प्रकार से ब्रेक हो तो ये परिवर्तन, ये नौकरी में परिवर्तन को इंडिकेट करता है। इस केस में जातक के जॉब में परिवर्तन होता है। ये आयु आपकी लगभग 24 से 27 वर्ष के बीच की है। तो इस समय आपने एक अपने जीवन में परिवर्तन को महसूस किया होगा, परिवर्तन देखा होगा, या फिर स्विच किए होंगे, पहले कुछ और कर रहे होंगे, बाद में कुछ और कर रहे थे। तो ये नेगेटिव वाला पॉजिटिविटी है, मतलब कभी-कभी परिवर्तन लाभकारी होता है, कभी-कभी परिवर्तन खराब होता है। लाभकारी किस स्थिति में होता है कि तुरंत ही बात, जैसे इनकी अगर आप ठीक से गौर करोगे तो यहाँ पर ये भाग्य रेखा तुरंत बाद एक, एक दूसरे से जुड़ गई, तो ये एक पॉजिटिव परिवर्तन को बताता है। नेगेटिव परिवर्तन क्या हुआ, अगर ये भाग्य रेखा यहाँ पर आई, यहाँ से अगर चली गई, इस बीच में गैप हुआ, तो एक दो साल का परेशानी आता है। तो ये नेगेटिव तर्ज पर नहीं जाएगा, नेगेटिव तर्ज पर जाएगा ये। ये बुध रेखा इस बुध रेखा से प्रॉपरली मिली नहीं है, मतलब व्यापारिक दृष्टिकोण से ज़्यादा ग्रोथ आपको मिल नहीं रहा है। तो उस ग्रोथ के लिए जो सर्टन उपाय है वो आपको हम बता देंगे, इसके बाद आप ग्रोथ महसूस करेंगे। इसके बाद नेगेटिविटी या बृहस्पति का यहाँ से पूरा डाउन होना, अगर किसी प्रकार से जुपिटर डाउन हो जिस स्थिति में यह दिख रही है, तो ये भी जीवन में एक परिवर्तन, एक तगड़े परिवर्तन की तरफ इशारा कराती है। इस केस में जातक के जीवन में समस्याएं व परेशानियों का सामना इनको करना पड़ सकता है, परिवर्तनमयी जीवन हो सकता है, समस्याएं जीवन पर आ सकती हैं, सामान्य बात है। चलिए ये दो चीज़ें, इसका भी आपको रेमेडी करना है। इसके बाद हल्की हल्की राहु रेखा है, बहुत सामान्य है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, चिंतित नहीं रहना है। अभी हम आगे इनके जीवन रेखा से लाइफ को कवर करेंगे। इनके हाथ पर मुझे ना एक क्लियर कट शुक्र वलय दिखा, क्लियर कट, ये आप ठीक से देखो तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये वाली जो लाइन है ये शुक्र वलय है। ये शुक्र वलय अगर क्लियर कट रहे तो ऐसे व्यक्ति अच्छे परिवार से होते हैं, ऐसे व्यक्ति अच्छे परिवार से होते हैं और जीवन को अच्छा बिताते हैं, नो डाउट। इस प्रकार का शुक्र वलय आपको लग्जूरियस लाइफ प्रदान करता है, शादी के बाद भाग्योदय देता है, जीवन में ग्रोथ देता है, तरक्की देता है। हाँ, अगर डिस्टर्ब शुक्र वलय हो तो वो मूड स्विंग, फ्लक्चुएशंस, वैवाहिक जीवन में तनाव, रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स, इन चीज़ों पर यह सारा कराता है। तो ये इनका अच्छा शुक्र वलय है, डिस्टर्ब शुक्र वलय नहीं है, तो आपको चिंतित रहने की आवश्यकता नहीं है। अभी जीवन रेखा से आगे के लाइफ को अपन क्लियर करेंगे। तो ये हो गई माइंड लाइन, ये हो गई लाइफ लाइन।
तो जब माइंड लाइन और लाइफ लाइन ठीक से समझना है, ये माइंड लाइन ये लाइफ लाइन जब इस प्रकार से इंडिपेंडेंट नेचर इंडिकेट करे तो जातक लाइफ के अर्ली एज में इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। कुछ ट्रायंगल्स थे जो डिग्री पूरे करने के योग को बता रही हैं, उसके बाद बारीकी से अपने जीवन को आप समझिए। यहाँ पर एक राहु रेखा थी, ये लगभग आपके 18-19 वर्ष के आसपास थी, उसके बाद जीवन रेखा बढ़िया, एक प्रगति की रेखा 24 में, एक 26 में दिक्कत, एक 28 में तरक्की, एक 30 में दिक्कत, एक 32 में तरक्की, एक 36 में तरक्की, वहीं पर एक दिक्कत, 36 के बाद जीवन रेखा पर कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन है, 36 से लेके 42, 42 ईयर्स तक कंटिन्यू है। उसके बाद आप देखोगे 43 ईयर्स की एज है, इसके बाद इनकी जीवन रेखा बहुत स्मूथ है, बिना किसी प्रगति की रेखा के साथ है, मतलब जीवन रेखा हाईली इंडिपेंडेंट हाईली स्मूथ है। जब इस प्रकार की स्मूथ जीवन रेखा हो, लाइफ लाइन जब इस प्रकार स्मूथ हो, तो जीवन में सोचने और समझने की आवश्यकता नहीं है, जीवन स्मूथ बीतेगा। फेट लाइन का अगर साथ मिल जाए, भाग्य रेखा का अगर साथ मिल जाए, तो विशेषतम चिंता करने की आवश्यकता भी लाइफ में नहीं पड़ेगी, ये रियलिटी है। इसके बाद अगर हम देख लें और भी चीज़ें हैं जो कि बहुत सार्थक हैं। ये जो लाइन्स है लग्जूरियस लाइफ के शुभ को बताती है, ये पूरा शुक्र का पोजीशन है, ये पूरा का पूरा शुक्र का पोर्शन है। अब शुक्र के पोर्शन पर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये सब लाइंस, ये लाइंस जो है ना मनी मैनेजमेंट की रेखा होती है। शादी के बाद भाग्योदय, स्त्री पक्ष से इनके जीवन पर धन लाभ होता है, वाइफ बड़ी भाग्यशाली। थोड़े बहुत स्ट्रेस थे, बहुत ज़्यादा भी नहीं थे। ये सब लाइंस आपके जीवन में तरक्की व प्रगति को ही बता रही है। मंगल पर ये टेंशन के लाइन है, इंसान थोड़ा चिंता करते हैं, अब समय अनुसार चिंता तो हो ही जाता है, सामान्य है। बाकी ये मंगल रेखा बहुत ज़बरदस्त है, बहुत आला दर्जे की है। शुक्र मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी ही। और बेहतरीन थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है। अब थंब पर इनके यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यवा आकृति, जब थंब पर ये गोल नुमा आकृति, यवा नुमा आकृति नजर आ जाए तो ये बड़ी पॉजिटिव इंडिकेशंस होती है, ये सपोर्ट वाली इंडिकेशंस होती है। इस केस में जातक के जीवन में सपोर्ट होता है। ये सब लाइंस आपको नजर आ रहे होंगे, ये डिजायर्स को बताते हैं। महत्वाकांक्षी नेचर, जातक बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं, जीवन पर कुछ करने के लिए समर्पित होते हैं। पहला फैलेंस सेकंड फैलेंस दोनों ही अच्छा है, बड़ा है, तो इच्छा और तर्क शक्ति दोनों बेहतरीन है। इसके बाद आप देखोगे तो समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी धनुषाकार आकृति है। इस केस में जातक बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, समझदारी पूर्वक जीवन को जीते हैं और जीवन पर आगे बढ़ने के लिए सर्वदा हमेशा समर्पित रहते हैं, ये रियलिटी है। अब हम आगे बात कर लेते हैं। तो अब आप फिंगर को देखने का कोशिश करें तो फिंगर सारे लंबे खड़े हैं, तो अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छा स्ट्रेंथ होता है, डेफिनेटली होता है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। ये टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबे तो मेहनत ही है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंस के ऊपर है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल, वाकपटुता बड़ी अच्छी होती है इनकी। यहाँ पर आप देखोगे तो कुछ धोखे के योग थे, थोड़े धोखे मिलेंगे, पैसे फंसने की शिकायत होंगे और बृहस्पति का यहाँ से दबाव जीवन पर तनाव को बताता है। बाद बाकी ये सब कुछ रेखाएं जो हैं ये सब परोपकारी रेखाएं हैं, जीवन पर सपोर्ट की रेखा है। एक स्क्वायर है जो बहुत हद तक आपको सपोर्ट जरूर करेगा जीवन पर।
इसके बाद माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज़ है। यहाँ पर दो लाइन्स है, मतलब बहुत तेज़ी के साथ दिमाग कार्य करता है, नो डाउट। हृदय रेखा काफ़ी शानदार है, सामान्य भावुकता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। आगे हृदय रेखा, हृदय रेखा मुझे बढ़िया दिख रही है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक थोड़े फ्लक्चुएशंस है फोर्टी थर्टी सिक्स के बाद, लेकिन फिर फोर्टी फाइव से बढ़िया है। ये सरकारी क्षेत्र से धनलाभ के योग भी हैं। डिस्टर्ब शुक्र बले नहीं, अच्छी शुक्र बले है, लग्जूरियस लाइफ रहेगी। ये सब भी आपके मनी मैनेजमेंट की रेखा है। जीवन पर इस केस में पैसे आते ही हैं, धन को लेके कोई दिक्कतें नहीं होती। यहाँ भी दिख रही है सूर्य रेखा बेहतरीन, लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत समझदार है। ये सूर्य रेखा ने वी नुमा आकृति बनाया हुआ है भाग्य रेखा के साथ, ये भी बेहतरीन मानी जाएगी। ये बुद्ध रेखा जिस पर जब सार्थक हो जाए फिर तो फिर तो जीवन पर क्या ही कहने, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, नो डाउट। मनी ट्रायंगल तो लगभग बन चुका है, यहाँ पर थोड़ा जुड़ना बाकी है। बाद बाकी सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, थोड़े बहुत डिस्ट्रैक्टिव रेखाएं, बहुत ज़्यादा भी नहीं। दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, समर्पित है। चंद्रमा अच्छा है, जीवन पर धन की आगमन अच्छी रहेगी, धन को लेकर कभी भी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता। तो ये था इनके तरह का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर, व्यक्तिगत रूप से इस तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।